दक्षुन आफ्रिका के जोहांस बर्ग में आयोजित ब्रिक्स के 15 वे समित पर पूरी दुनिया की निगाहे टिकी हुई थी उसमें भी सबके दिमाग में यही बात चल रही थी कि भार्वतिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस मंच पर क्या बोलेंगे ब्रिक्स के बविश्य और विस्तार के नजरिये से 22 से 24 अगस्ट के बीच आयोजित जोहांस बर्ग समित का महत्व काफी ज्यादा है ब्रिक्स का विस्तार कैसे होगा और किन मानकों पर नए देशों की इस समू में प्रवेश होगा इस पर पिछले कई महनों से लंबी बहस चल रही है इस तरह का परसेप्शन भी बनाया जा रहा था कि भारत ब्रिक्स के विस्तार के विरोध में है और इस वज़े से दी ब्रिक्स के बाकी देशों के साथ ही अमेरिका और यूरोप समेट पूरी दुनिया इस मसले पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के मुख से भारत का पक्ष जानना चाहती थी पंद्रवे ब्रिक्स शिखर संबेलन को 23 अगस्त को संबोधित करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कई सारे मुद्दों पर भारत का पक्ष रखा ब्रिक्स के विस्तार पर तमाम अटकलों को धत्ता बताते हुए उन्होंने बड़ी ही बेबाग अंदास में भारत के नजर्ये को रखा उन्होंने अपनी बातों से स्पष्ट कर दिया कि भारत ब्रिक्स के विस्तार का विरोधी नहीं है लेकिन एक पहलू ऐसा है जिसको लेकर ही सबी सदस्य देशों को इस मुद्दे पर आगे बढ़ना चाहिए